कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आरोप लगाया था कि उन्हें नीच कहने वाले कांग्रेस के नेता मणिशंकर अय्यर के घर बैठक हुई थी, जिसमें पाकिस्तान के उच्चायुक्त और पूर्व विदेश मंत्री भी शामिल थे, पूर्व सेना प्रमुख भी उसका हिस्सा थे। हम आपको बता दें, मणिशंकर अय्यर के घर बैठक को लेकर अब एक नया खुलासा हुआ है। 6 दिसंबर की ये पूरी घटना बताई जा रही है। पूर्व सेना प्रमुख दीपक कपूर के होने का भी जिक्र किया जा रहा है। मणिशंकर अय्यर के घर हुई इस बैठक का जिक्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बड़े हमले के रूप में रैली में किया था। सिर्फ भारत पाकिस्तान रिश्ते पर बात हुई, ये पूर्व सेना प्रमुख दीपक कपूर का कहना है, जो कि उस बैठक का हिस्सा थे। वो कंफर्म कर रहे हैं इस बैठक को, लेकिन कह रहे हैं कि भारत और पाकिस्तान के रिश्तों पर बात हुई, जबकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो बड़ा हमला बोला था उसमें दो बातें कही गई थी। एक तो ये कि अहमद पटेल को गुजरात का मुख्यमंत्री बनाने के लिए रणनीति तय की गई और दूसरा सवाल उठाया गया कि क्या ये तख्ता पलट की भारत में कोशिश थी मणिशंकर अय्यर के घर बैठक। अब मणिशंकर के घर हुई इस बैठक में नया खुलासा हुआ है। पूर्व सेना प्रमुख दीपक कपूर, जो कि इस बैठक का हिस्सा थे, उन्होंने इस बैठक की बात को मानते हुए कहा है सिर्फ भारत और पाकिस्तान के रिश्तों को लेकर यह बैठक हुई थी। ये इस वक्त की बड़ी खबर है, एक बड़ा खुलासा है। पाकिस्तान की गुजरात चुनाव में एंट्री के बाद मणिशंकर अय्यर को लेकर जो गंभीर आरोप लगाए गए हैं उन पर मणिशंकर के घर बैठक में क्या हुआ, इंडियन एक्सप्रेस के सौजन्य से आपको बता दें, जनरल दीपक कपूर पूर्व सेनाध्यक्ष कह रहे हैं, हाँ मैं उस मीटिंग में मौजूद था। उस मीटिंग में हमने भारत पाकिस्तान के बीच रिश्ते के अलावा किसी और मुद्दे पर बात नहीं की। तो जनरल दीपक कपूर पूर्व सेना अध्यक्ष जो कि उस बैठक का हिस्सा थे, एक तो वो बैठक हुई इस बात पर मोहर लगा रहे हैं दीपक कपूर, लेकिन साथ ही वो बैठक का मसौदा बताते हुए कह रहे हैं कि सिर्फ इस बैठक में भारत पाकिस्तान के बीच रिश्ते के अलावा किसी और मुद्दे पर बात नहीं हुई। मणिशंकर अय्यर के घर 6 दिसंबर को रात के भोज पर ये जो मीटिंग हुई थी, इसका मायना बहुत ज्यादा है, अहमियत बहुत ज्यादा है, क्योंकि इस मुद्दे को गुजरात चुनाव में उठाया गया है और इस मुद्दे को सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उठाया है। अब मणिशंकर के घर बैठक में क्या हुआ था उस पर पूर्व सेनाध्यक्ष जनरल दीपक कपूर ने दी है सफाई, जो खुद उस बैठक का हिस्सा थे।
ये है ABP News आपको रखे आगे।